नकदी रकम एवं सोने के आभूषण को बेईमानी से अपने कब्जे में रखने का मामला सामने आया है। दरअसल हेतराम बर्मन ने रिपोर्ट दर्ज कराई है कि वह सुबह अपने मोटरसाइकिल से पामगढ़ छोटेलाल सूर्यवंशी के साथ आ रहा था। ठीक उसी समय गांव के श्रवण सूर्यवंशी की पत्नी चैतिन बाई ने पाँच सौ रुपये देकर फल लाने को कहा। पामगढ़ में प्रार्थी के द्वारा बोलबम ज्वेलर्स से सोने का हार एवं एक सोने का कान का झुमका लेकर कपड़े के थैले में रखकर ग्रामीण बैंक पामगढ़ से एक लाख रुपए अपने स्वयं के खाते से निकाल कर उसी थैले में रखा था तथा अपने निजी जमीन के बिक्री नकदी रकम एक लाख रुपए देने पर उसे भी थैला में रखा था। छोटे लाल के द्वारा फल, आम, केला तथा मेडिकल से दवाई लेकर उसी थैले में रखकर घर धनगांव चला गया, जहां छोटे लाल ने श्रवण सूर्यवंशी के घर जाकर उक्त थैला तथा थैले में रखे सोने का जेवर एवं नकदी रकम दो लाख तथा फल दवा को देकर अपने घर चला गया। दूसरे दिन छोटेलाल के द्वारा श्रवण सूर्यवंशी, चैतनी बाई तथा सुनीता के घर जाकर सोने के जेवर एवं नकदी रकम की मांग करने पर तीनों व्यक्तियों के द्वारा हमें किसी प्रकार का जेवर एवं नकदी रकम नहीं दिए हो कहकर जेवर व नकदी दो लाख रुपए को बेईमानी पूर्वक रखकर अपना उपयोग कर रहे हैं। की रिपोर्ट पर उक्त अपराध धारा पंजीबद्ध कर विवेचना में लाया गया। घटना के संबंध में पुलिस अधीक्षक महोदय जांजगीर पारुल माथुर, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक मधुलिका सिंह को अवगत कराया गया, जो आरोपियों की तत्काल गिरफ्तारी करने निर्देश प्राप्त होने पर अनुविभागीय अधिकारी जांजगीर दिनेश्वरी नंद के कुशल मार्गदर्शन में आरोपी श्रवण कुमार, आरोपी चैतनी बाई, आरोपी सुनीता से मनोवैज्ञानिक ढंग से पूछताछ करने पर जुर्म करना स्वीकार किए, जिनके मेमोरेंडम कथन लेकर नगद रकम एक हजार एक लाख पैंसठ हजार रुपये, एक सोने का हार तथा एक जोड़ सोने का झुमका वजन करीब दो तोला दो ग्राम कीमत एक लाख रुपए, जुमला दो लाख पैंसठ हजार रुपए को जब्त कर पुलिस ने कब्जे में लिया। पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर जुडिशरी रिमांड पर भेज दिया है। उक्त संपूर्ण विवेचना कार्यवाही में उप निरीक्षक आर एल टोंडे, थाना प्रभारी पामगढ़ एच एन ताम्रकार, राजकुमार चंद्रा, मिरिज साहू, तुलसी यादव, रायसागर, हेमंत राज एवं थाना स्टाफ का सराहनीय योगदान रहा। DNX TV के लिए जांजगीर चांपा से अश्विनी सिंह की रिपोर्ट।